जब आप इस रूप में पहुँच जाते हैं, जिसे इंसानी रूप कहते हैं, तो यहां से आपका विकास प्राकरतिक तरीके से नहीं हो सकता, इसे चेतन तरीके से होना होगा. अगर आप चेतन नहीं होंगे, तो यहां से कोई विकास नहीं होगा, बंदर विक्सित हो सकते हैं, इंसान विक्सित नहीं हो सकता, वो सिर्फ चेतन होकर विक्सित हो सकता है. कहीं न कहीं, प्रकरति ने आपकी बुद्धी पर भरोसा किया, उसे विश्वास था कि, आपकी बुद्धी इस तरह की है, कि आप स्वभाविक रूप से उची चीज चुनेंगे, न कि मीची चीज. पर आप प्रकरति के भरोसे को गलत सावित करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये संभव नहीं है. इससे फर्क नहीं पड़ता कि आप कितने तरीकों से खुद को खुश करें. कहीं न कहीं, कोई चीज, किसी विशाल चीज को पानी की गहरी इच्छा रखती है, है ना? हाँ आप खुद को धन, कचरे और हर चीज से भर लें, फिर भी ये लालसा नहीं जाती. जब ये लालसा सहन नहीं होती, तब आप खोचते हैं. जब आप खोचते हैं, तो क्या आप उस चीज को खुद नहीं देख सकते हैं? जो आपके भीतर ही है, आप देख सकते हैं. पर ये अ अंजान मार्ग है इसलिए अगर आप अकेले जाएंगे तो आप जानते हैं को अलंबस के साथ क्या हुआ था वो भारत आना चाहता था लेकिन अमेरिका पहुँच गया वो मार्ग अंजान था तो बस संयोग वश वो इस महादीप पर आप हुँचा हम बस उन्हीं के बारे में सुनते हैं जो कहीं पहुचे थे क्या आप जानते हैं कितने लोग कभी कही नहीं पहुचे हजारों नाविक जो यात्रा पर निकले थे वे कभी कहीं नहीं पहुचे अगर आप बिना किसी मार्ग दर्शन के अंजान मार्ग पर जाएंगे तो ऐसा ही होगा आज कुलम्बस के यहां पहुँच जाने से जरा देखिए योरोप से अमेरिका जाना कितना सरल है क्यों? क्योंकि इस वेक्ति के कारण आज यह जाना पहचाना मार्ग है इसी तरह आप एक गुरू के पास जाते हैं उनके अनुभव का इस्तमाल करना अच्छा है क्या मैं इसे खुद नहीं कर सकता? आप कर सकते हैं लेकिन हम नहीं जानते कि खुद करने पर आपको इसमें कितने जीवन काल लगेंगे ऐसा नहीं है कि यह असंभव है आप इसे एक पल में भी कर सकते हैं आप एकदम से भी वहाँ पहुँच सकते हैं हम नहीं जानते लेकिन 99 प्रतिशत लोग बस खो जाएंगे और मिट जाएंगे इसी लिए एक गुरू जरूरी है गुरू बस एक साधन है गुरू एक व्यक्ति नहीं है यह समझना जरूरी है गुरू पूर्णिमा महत्व पूर्ण है क्योंकि एक चीज है एतिहासिक महत्व क्योंकि इसी दिन आदी योगी ने खुद को आदी गुरू में बदल दिया था गर्मियों की संक्रांती के बाद की इस पहली पूर्णिमा का एक विशेश महत्व है इसे आम तोर पर कृपा का दिन माना जाता है और इसी दिन पहले गुरू ने शिक्षा देने का फैसला किया था तो ये धर्ती के हर मनुष्य को एक महत्व पूर्ण चीज याद दिलाता है क्योंकि हर कोई अपनी सीमाओं में जीता है शरीर, मन, सामाजिक धांचे और गुण दोश हर तरह की सीमाए हर इनसान के लिए ये जानना महत्व पूर्ण है कि इन चीजों से परे जाने का एक तरीका है गुरू पूर्णिमा यही याद दिलाती है